नमस्कार, आप देख रहे हैं वन इंडिया, मैं हूं प्रशांत शर्मा। हाल ही में इंग्लैंड के सलामी बल्लेबाज जेसन रॉय ने आईपीएल के आगामी सीजन से अपना नाम वापस ले लिया है, जिसके पीछे की वजह बल्लेबाज ने बायो-बबल की थकावट और अपने परिवार के साथ वक्त बिताना बताया है। आईपीएल के मेगा ऑक्शन में गुजरात जायंट्स ने 2 करोड़ रुपए में जेसन रॉय को खरीदा था। अब उनके इस फैसले से सोशल मीडिया पर नई बहस छिड़ गई है, जहां पाकिस्तान के फैंस पाकिस्तान सुपर लीग और आईपीएल के बीच में तुलना करते हुए दोनों में से कौन सी लीग ज़्यादा बेहतर है ये बताते नजर आए हैं। जेसन रॉय के टूर्नामेंट छोड़ने के बाद पाकिस्तान के कई फैंस ने उनके इस फैसले को सही बताया। पाकिस्तान के फैंस सोशल मीडिया के माध्यम से ये बताते नजर आए हैं कि इंडियन प्रीमियर लीग की क्वालिटी बेहतर नहीं है, इस वजह से जेसन रॉय इसमें हिस्सा नहीं ले रहे हैं, जबकि उन्होंने PSL का पूरा टूर्नामेंट खेला था। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान और भारत के फैंस इसी बात पर भिड़ते नजर आए हैं। लेकिन इसी बीच ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज उस्मान ख्वाजा की माने तो आईपीएल और PSL के बीच किसी भी तरह की तुलना नहीं कर सकते। उन्होंने आईपीएल को ही दुनिया की सबसे बड़ी और बेहतर लीग बताया है। हालांकि ये बात सभी जानते हैं कि आईपीएल में खेलने के बाद जो शोहरत और दौलत खिलाड़ियों को मिलती है वो अन्य किसी भी लीग से किसी भी खिलाड़ी को नहीं मिल सकती है। पड़ोसी मुल्क अक्सर आईपीएल के लिए कड़वे शब्द कहता दिखाई दिया है, जिसके पीछे की असल वजह कहीं ना कहीं उनके खिलाड़ियों को इस लीग में ना खेलने की इजाज़त भी है। दोनों देशों की लीग के बीच का फ़र्क आप इस बात से लगा सकते हैं, जहां PSL में दुनिया के कई क्रिकेटर्स खेलते हैं लेकिन बड़े चेहरे अभी भी नदारत रहते हैं, जिसके पीछे का कारण सुरक्षा और पैसा है। वहीं आईपीएल में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता, जो ये एक बार फिर से साबित कर देता है कि आईपीएल ही दुनिया की सबसे बड़ी और बेहतर लीग है। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।